नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल nursing school में। तो दोस्तों कैसे हैं आप सभी लोग? दोस्तों उम्मीद है आप सभी लोग अच्छे होंगे। दोस्तों तो आज आपके लिए बहुत बड़ी वैकेंसी लेकर आई हूँ और दोस्तों इस पे अप्लाई ज़रूर करना, काफ़ी अच्छी बड़ी वैकेंसी है ये। यहाँ पे DrRML Lucknow की वैकेंसी है सिस्टर GRADE-II के लिए। आगे हम बात कर लेते हैं कितनी वैकेंसी है, कैसे अप्लाई करना है, कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, क्या लास्ट डेट रहने वाली है और क्या आपकी एग्ज़ाम डेट है। दोस्तों उसके लिए वीडियो को एंड तक आप ज़रूर देखना मेरे दोस्तों, और वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तो इसी के साथ आगे बढ़ जाते हैं हम जल्द से जल्द। तो सामने आप देख सकते हैं इंफॉर्मेशन ब्रोशर आपको दे रखा है इन्होंने, ठीक है। और साथ ही साथ यहाँ पे लिखा है ऑनलाइन माध्यम द्वारा कॉमन रिक्रूटमेंट टेस्ट, ऑनलाइन आपका एग्ज़ाम होगा, ठीक है दोस्तों। नीचे स्क्रॉल करके मैं आपको दिखा देती हूँ जो भी इंफॉर्मेशन है आपको चाहिए होगी। आपको सामने वेबसाइट दिखा रही हूँ मैं, W W dot doctor R M L I M S dot A C dot in. इसकी वेबसाइट नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी, आप विज़िट कर सकते हैं मेरे दोस्तों। तो इसी के साथ दोस्तों आगे दिखा देती हूँ मैं आपको। यहाँ पे लिखा हुआ है कि DrRML लोहिया आयुर्विज्ञान संस्थान गोमती नगर लखनऊ, जो कि उत्तर प्रदेश राज्य सरकार के अधीन एक स्ववित्त पोषित संस्थान है, ठीक है। अब यहाँ पे इन्होंने बोला गया है एक से अधिक पदों पर आवेदन करने वाले अभ्यर्थियों को प्रत्येक अलग-अलग आवेदन अलग-अलग आवेदन शुल्क के साथ करना होगा, ठीक है। अगर एक से ज़्यादा किसी पोस्ट पे आप अप्लाई कर रहे हैं तो उसके लिए आपको, अ, सेपरेट फॉर्म फिल करना होगा और साथ ही साथ जो फ़ी होगी वो भी सेपरेट सबमिट करनी होगी, ठीक है। साथ ही साथ आपको नीचे दिखा देती हूँ मैं और इम्पॉर्टेंट। तो जैसा कि आप सामने देख सकते हैं मेरे दोस्तों, काफ़ी सारी पोस्ट है, बट अभी मेनली हम फोकस करने जा रहे हैं अपने सिस्टर GRADE-II की वैकेंसी पे। ये ग्रुप बी के अंडर में है, पे लेवल आपका 7 रहने वाला है। जैसा कि आप जानते हैं पे लेवल 7 हमारा 44,900 है और बाकी जो अलाउंसेज ऐड होते हैं उसके हिसाब से हमारी सैलरी बनती है, ठीक है। तो जो अभी इंडिया में चल रहा है लेवल 7, तो सिस्टर GRADE-II का आपको यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। अब हम देख लेते हैं, आ, कैसे कैटेगरी के हिसाब से पोस्ट, ठीक है। तो आपको यहाँ दिख रहा होगा, आपको मैं दिखा देती हूँ।
आपका यहाँ पे जो जनरल कैटेगरी है दोस्तों, जनरल कैटेगरी में आपको 193 पोस्ट मिल जाएगी, ठीक है। 193 आपकी पोस्ट जनरल की रहने वाली है। और साथ ही साथ यहाँ पर आपको दिखा दूँ एससी कैटेगरी की 79 आपकी पोस्ट रहने वाली है दोस्तों। आपकी एसटी की नो पोस्ट है, ओबीसी के लिए 121 पोस्ट है, ईडब्ल्यूएस वाले 29 अप्लाई करेंगे। टोटल आपकी जो सीट है वो 431 रहने वाली है, ठीक है दोस्तों। 431 आपकी टोटल पोस्ट रहने वाली है। तो इसी के साथ देख लेते हैं कौन-कौन अप्लाई कर सकता है मेरे दोस्तों, नीचे जाके देखते हैं। अब आपको हम सामने दिखा रहे हैं, जैसे कि सामने आप देख रहे हैं सिस्टर GRADE-II के बारे में एलिजिबिलिटी दे रखी है, कौन-कौन अप्लाई कर सकता है। यहाँ पर सिस्टर GRADE-II में यहाँ पे बोला गया है बीएससी नर्सिंग आपकी होनी चाहिए। अगर आपने BSc nursing post basic BSc nursing कर रखी है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। और उसके बाद साथ ही साथ आपका रजिस्ट्रेशन स्टेट नर्सिंग काउंसिल में भी चलेगा, इंडियन नर्सिंग काउंसिल में भी चलेगा। तो अगर अदर देन यूपी के बाहर का रजिस्ट्रेशन है तो आप अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। अब नीचे बात कर लेते हैं हम GNM वालों के लिए, ठीक है। तो जो ये GNM वाले हैं, जिसने GNM कर रखा है, ठीक है, वो अप्लाई कर सकते हैं। उनका जो रजिस्ट्रेशन है स्टेट इंडियन नर्सिंग काउंसिल में, दोनों में एप्लीकेबल है। साथ ही साथ GNM वालों को 2 इयर्स का एक्सपीरियंस बोला गया है मिनिमम 50 बेडेड हॉस्पिटल में आफ्टर एक्वायरिंग दी क्वालिफिकेशन। ओके दोस्तों, तो आप देख लेना, अगर आपकी क्वालिफिकेशन एलिजिबिलिटी पूरी होती है तो आप इस फॉर्म को जल्द से जल्द फिल कर लें, ठीक है दोस्तों। अब हम आयु सीमा की बात करते हैं। 18 से लेकर 40 साल के बीच में अगर आपकी एज है तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। 40 साल तक के उम्र के लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अब आयु सीमा में छूट क्या है ये देख लेते हैं। यहाँ पे बोला गया है जितने भी हमारे साथी अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और अन्य पिछड़ा वर्ग के उम्मीदवार हैं तो उन्हें 40 साल में 5 साल की और छूट मिलेगी, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं, 5 साल की वर्ष की अवधि तक यूपी सरकार की प्रासंगिक शासनादेशों के अनुसार अनुमेय होगी, मतलब आपको छूट मिलेगी 5 साल की दोस्तों। और साथ ही साथ आपको दिखा देते हैं, अब हम आपको बताते हैं एप्लीकेशन फ़ीस कितनी लगने वाली है। पहले नंबर पे जनरल कैटेगरी के हैं, जनरल कैटेगरी वालों को 1180 रुपये की फ़ीस भरनी है, 1000 रुपये फ़ी है और आपका 18% का जीएसटी लगने वाला है, ठीक है दोस्तों। तो 1180 जो है आपको यहाँ पे फिल करना पड़ेगा फॉर्म के लिए पैसे। और जो अन्य पिछड़ा वर्ग या ईडब्ल्यूएस के अंडर में आते हैं उन्हें भी 1180 देने होंगे। और यहाँ पे लिखा है एससी और एसटी वाले यहाँ पे 708 रुपये फिल करेंगे दोस्तों। और जो पी डब्ल्यू बी डी में आते हैं, ठीक है, चौथे नंबर पे, उन्हें कोई फ़ी अप्लाई नहीं करनी है दोस्तों, उनके लिए फॉर्म फ्री रहेगा। अब यहाँ पे दोस्तों, यहाँ पे कुछ इम्पॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन दे रखी है। इन्होंने ये बोल रखा है कि जो ऑनलाइन एप्लीकेशन है ना, इस वेबसाइट पे आएगी और वो भी अक्टूबर महीने के थर्ड एंड फोर्थ वीक पे, ठीक है दोस्तों। और साथ ही साथ इन्होंने ये बोला है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन और फ़ीस सबमिशन के लिए, ठीक है, जो भी लिंक एक्टिवेट होगा वो जल्द से जल्द किया जाएगा और इसी वेबसाइट पर किया जाएगा, तो इसको टाइम टू टाइम चेक कर लिया करें। और साथ ही साथ मेरे चैनल के सब्सक्राइब बटन को क्लिक करना ताकि आपको उसका नोटिफिकेशन टाइम से मैं दे सकूं दोस्तों, ठीक है, ओके। और आगे दिखा देती हूँ मैं आपको, इन्होंने यहाँ पे ये भी बोला गया है फॉर्म फिल करते टाइम पे आपको कहाँ पे एग्जामिनेशन सेंटर चाहिए आपको वो भी मिल जाएगा। शहर की जो लिस्ट होती है, ठीक है, सिटी की लिस्ट आ जाएगी, आपको कहाँ पे एग्ज़ाम देना है। और साथ ही साथ बोला है यहाँ पे आपका सीबीटी रहने वाला है। सीबीटी आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है जो कि ओनली ऑन इंग्लिश लैंग्वेज में आने वाला है, याद रखना इंग्लिश लैंग्वेज में आपका सीबीटी एग्ज़ाम कंडक्ट होने वाला है मेरे दोस्तों, ठीक है मेरे दोस्तों। और यहाँ पे बोला गया है कि आप जो आपका जो एडमिट कार्ड होगा वो पोस्ट के थ्रू नहीं आएगा, आपका ऑनलाइन आएगा एडमिट कार्ड भी, ठीक है दोस्तों। फॉर्म को कैसे फिल करना है मैं आपको बता देती हूँ, ठीक है। सबसे पहले आपको ये वेबसाइट ओपन करनी है, ठीक है। वेबसाइट ओपन करने के बाद होम पेज पे जाना है। होम पेज पे जाने के बाद click on the link that announce the advertisement. अब जिस न, जहाँ पे एडवर्टाइजमेंट है वहाँ क्लिक करना है। वहाँ क्लिक करने के बाद ऑनलाइन फॉर्म सबमिशन में जाना है और वहाँ पर रजिस्ट्रेशन के ऑप्शन में क्लिक करके रजिस्ट्रेशन करना है। अब रजिस्ट्रेशन करने के लिए क्या है, सबसे पहले हम क्या है जनरल इंस्ट्रक्शन को केयरफुली पढ़ना होगा, सारे डॉक्यूमेंट अपने हाथ में रखने होंगे, मोबाइल नंबर और ईमेल एड्रेस आपका वैलिड होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे बोला है candidate can edit the fill detail any time, ठीक है। सबमिट करने से पहले आपको सारी डिटेल देखनी है ध्यान से, स्पेलिंग वगैरह जो भी है सब कुछ ध्यान देना, उसके बाद ही आप सबमिट करना, ठीक है दोस्तों। उसके बाद अपनी रिक्वायर्ड इन्फॉर्मेशन को हमें एंटर करना है ऑनलाइन फॉर्म में, उसके बाद सबमिट बटन में क्लिक करना है। फिर एक एसएमएस आएगा एप्लीकेशन नंबर और लॉगिन आईडी के साथ आपके पास, जो कि आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर और ईमेल एड्रेस पे भेज दिया जाएगा। इसलिए ईमेल ईमेल एड्रेस और मोबाइल नंबर काफ़ी केयरफुली फिल करना है मेरे दोस्तों। अब स्टेप टू में बोला जाएगा कि अपने रजिस्ट्रेशन फॉर्म की जो रिक्वायर्ड फील्ड्स है उसे फिल कर दो। उसके बाद education qualification, experience, date of birth और अदर डिटेल को फिल कर दो। उसके बाद आपको one M B one M B maximum size है, फोटोग्राफ पासपोर्ट साइज़ की अपलोड करनी है, वन एम बी का आपको सिग्नेचर अपलोड करना है, जितने भी एजुकेशन डॉक्यूमेंट है आपको वो अपलोड करने हैं। और आफ्टर द प्रीव्यू क्लिक करना है, प्रीव्यू क्लिक करना, चेक करना सब ठीक है, सब ठीक होने पर फिर सबमिट पे आप क्लिक करना मेरे दोस्तों, ठीक है। अब जो भी फ़ी मैंडेटरी है वो अप्लाई कर देना, ठीक है। अब स्टेप थ्री में आपको दिखा देती हूँ मैं।
स्टेप थ्री में आप बोलना, यहाँ पे लिखा हुआ है प्रोसीड करना है पेमेंट बटन में, ताकि पेमेंट होते ही आपका फॉर्म कंप्लीट फिल हो जाए। अगर आप पेमेंट नहीं करेंगे तो आपका फॉर्म फिल नहीं होगा पूरा, ठीक है। पेमेंट करने के बाद आप पेमेंट की कॉपी और साथ ही साथ फॉर्म फिलिंग की जो रजिस्ट्रेशन की कॉपी होती है अपने फ्यूचर रेफरेंस के लिए डाउनलोड करके रख लेना, ठीक है। एक बार पे होने के बाद फ़ी रिफंडेड नहीं है किसी भी केस में, ठीक है मेरे दोस्तों। तो थैंक यू सो मच दोस्तों। अब एग्ज़ाम में क्या क्या सिलेबस आने वाला है वो आपको मैं नेक्स्ट वीडियो में अपडेट कर दूंगी दोस्तों। तब तक के लिए good bye and take care.